Hello and welcome to our YouTube channel stop kidney dialysis, जहां हम आपको किडनी डाइट से जुड़ी इन्फॉर्मेशन देते हैं। ऐसे ही आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे onion यानी प्याज कैसे एक दवा का काम करता है kidney patient के लिए। तो चलिए समय ना ख़राब करते हुए शुरू करते हैं अपना आज का विषय। आप सबने सुना तो होगा ही, an apple a day keeps a doctor away. पर अगर आपको किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो एक नई कहावत याद रख लीजिए, an onion a day keeps a doctor away. Pyaaz हर घर में पाया जाता है और हर सब्जी में इस्तेमाल होता है, पर क्या आपको पता है कि kidney patient के लिए दवा का काम करता है? नहीं ना? तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। ये सच है कि आपके घर में हमेशा किडनी की दवा मौजूद है, जो कि है प्याज। क्योंकि प्याज में potassium, fiber और copper balance quantity में होता है, जो आपकी किडनी को हेल्दी रखने में मदद करता है। ये तो आपको पता ही होगा, अगर तड़के में प्याज ना हो, सलाद में प्याज ना हो तो खाने का स्वाद ही नहीं आता। बेशक उसे काटते समय आंखों में आंसू ही क्यों ना आ जाए, लेकिन उसके स्वाद का मुकाबला ही नहीं है। ये तो आपको पता ही है कि प्याज हमें लू से बचाता है, पर क्या आपको ये पता है कि वो हमें डायबिटीज़ और किडनी की बीमारियों से भी बचाता है? तो चलिए हम आपको बताते हैं कि kidney patient को प्याज का सेवन कैसे करना चाहिए, जो कि वो उनके लिए दवा का काम करे। प्याज हर तरीके से फ़ायदेमंद होता है, चाहे उसे कच्चा खाएं, चाहे उसे सब्जियों में डालकर खाएं। प्याज फोलेट, आयरन, potassium और विटामिन सी का बेस्ट सोर्स माना जाता है। साथ ही इसमें मैग्नीज भी होता है, जो हमें सर्दी, ज़ुकाम और किडनी की बीमारियों से सुरक्षित रखता है। आपको बता दें कि kidney patient को प्याज का सेवन उबाल कर ही करना चाहिए, इससे कॉपर और fiber balance quantity में आ जाता है, जो kidney patient को पाचन से जुड़ी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है। वही प्याज में मौजूद कॉपर मानसिक तनाव को कम करने का काम करता है, इसलिए उबला हुआ प्याज kidney patient के लिए दवा का काम करता है। प्याज में क्वेरसेटिन नामक तत्व होता है, जो किडनी खराबी के कारण शरीर में आने वाली सूजन को कम करता है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।